नमस्कार, अभी आप केवी में आ चुके हैं और आपको पता होना चाहिए केंद्रीय विद्यालय की जो फ़ी है वो कितनी होती है। इस वीडियो को लास्ट तक देखना और आपको पता चल जाएगा कि केंद्रीय विद्यालय में फ़ी स्ट्रक्चर जो है वो किस प्रकार का रहता है, किस किस बच्चे की एग्जाम्प्ट होती है फ़ी, किसको देनी है किसको नहीं देनी है, ये सब हम बातें इस वीडियो में करेंगे। आप केंद्रीय विद्यालय से संबंधित कोई भी वीडियो, अगर कोई भी आपका क्वेश्चन रहता है आप रिप्लाई बॉक्स में जाके पूछ भी सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस चैनल पे आपको हर एक वीडियो जो है वो मिल जाएगी केंद्रीय विद्यालय से संबंधित, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं fees structure per month. Per month के अकॉर्डिंग हम बताएंगे। एक्चुअल में जो फ़ी है वो क्वार्टरली ली जाती है, तीन महीने में इकट्ठी फ़ी ली जाती है और थ्री इंटू फोर कर लीजिए आप, फोर टाइम आपसे ये फ़ी ली जाती है। कब कब ली जाती है वो भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एडमिशन फ़ी रहती है केंद्रीय विद्यालय की R S twenty five rupees, re admission fee रहती है आर एस हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। फिर उसके बाद ये री एडमिशन फ़ी जो है हमेशा नहीं ली जाती है। जब एक बार बच्चे की एडमिशन हो जाती है तो फिर अगर उसका नाम कहीं कट जाता है तो फिर उसको री एडमिशन लेनी पड़ेगी, तो उसके लिए हंड्रेड रुपीज़ जो है फ़ी रहती है। फिर ट्यूशन फ़ी थ्री नंबर पे आप देखेंगे, three A B C, three A B C देखेंगे। ट्यूशन फ़ीस जो है क्लास नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व के बच्चों के लिए ही रहती है। क्या रहती है? इलेवन, नाइन और टेन के बच्चों के लिए क्या फ़ी रहती है? Tuition fee two hundred rupees, ठीक है, टू हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ। और थ्री मंथ का कितना हो गया? सिक्स हंड्रेड। वैसे ही इलेवन और ट्वेल्व कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज़ के जो बॉयज़ हैं उनकी रहती है थ्री हंड्रेड और क्वार्टरली हो जाएगी इनकी नाइन हंड्रेड। क्लास इलेवन और ट्वेल्व के साइंस के जो बॉयज़ हैं उनकी फोर हंड्रेड फ़ी रहती है और जो क्वार्टरली है वो रहेगी इनकी फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हंड्रेड। ये ट्यूशन फ़ी रहती है बॉयज़ की। ओके, तो गर्ल्स का यहाँ पर कहीं पर भी बात नहीं हुई है, इसका मतलब गर्ल्स की फ़ी जो है वो नहीं होती ट्यूशन फ़ी। अब हम कंप्यूटर फंड की बात करते हैं। कंप्यूटर फंड रहता है, कंप्यूटर एजुकेशन दी जाती है केंद्रीय विद्यालय की ओर से क्लास तीन से ऊपर, क्लास थ्री ऑनवर्ड्स, फर्स्ट सेकंड नहीं तो क्या है three onwards, wherever computer education is being imparted, तो हंड्रेड रुपीज़ इम्पार्टेड है किस, हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। Class third onwards hundred rupees fee लगेगी क्लास तीन के ऊपर कंप्यूटर एजुकेशन के लिए, और तीन महीने की होगी तीन सौ रुपया, थ्री हंड्रेड रुपीज़। तो फोर्थ का जो बी है वो देखें आप, कंप्यूटर साइंस फ़ी रहती है फॉर इलेक्टिव सब्जेक्ट प्लस टू स्टेज में, प्लस टू में रहती है ये, ठीक। कंप्यूटर साइंस फ़ी उसको वो अलग से कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट रहता है, सी एस कहते हैं उसको, उसकी अलग से फ़ी लगती है R S one fifty per month, ठीक है। और फाइव में देखेंगे विद्यालय विकास निधि, जिसको वी वी एन कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट फ़ी रहती है। वी वी एन विद्यालय विकास निधि, क्लास वन टू ट्वेल्व हर बच्चे से ये फ़ी ज़्यादातर ली जाती है। कुछ बच्चे एग्जाम्प्ट रहते हैं, वो मैं आप, आपको इसी वीडियो में बताऊंगा आगे, आप देखेंगे उसको। तो आर एस फाइव हंड्रेड लगती है और तीन महीने की हो जाएगी इकट्ठे जब देंगे तो फिफ्टीन हंड्रेड सिर्फ बी वी एन होगा। अगर आपका बच्चा क्लास थ्री से ऊपर की किन्हीं कक्षाओं में पढ़ रहा है तो आपके बच्चे की कंप्यूटर फ़ी लगेगी और बी वी एन लगेगा, ठीक है। कंप्यूटर फ़ी लगेगी थ्री हंड्रेड क्वार्टरली, तीन सौ रुपया तीन महीने का, और पंद्रह सौ रुपया लगेगा आपका किसका, बी वी एन का। तो कितना हो गया, पंद्रह और तीन अठारह सौ रुपया लगेगा आपका तीन महीने का, six hundred rupees per month मान के आप चलेंगे। तो इसी तरह से जब नाइन्थ से ऊपर चलने लग जाएंगी क्लासेस तो ट्यूशन फ़ी ऐड हो जाएगी। जो ट्यूशन फ़ी मैंने आपको ऊपर बता दी, ये देखो ट्यूशन फ़ी कितनी रहती है, नाइन और टेन के लड़कों के लिए दो सौ रुपया रहती है, टू हंड्रेड रुपीज़। कुछ एक बच्चों के लिए एग्जाम्प्ट भी रहती है, वो भी बताऊंगा। और जब हम अठारह सौ में दो सौ और ऐड कर देंगे तो टू थाउजेंड रुपीज़ लगेगा क्वार्टरली, तीन महीने का टू थाउजेंड रुपीज़ आपको देना है। तो इसके साथ क्लास वन और टू के लिए ओनली फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ ही है, क्योंकि उनको वी वी एन ही देना है, उनकी कंप्यूटर फ़ी नहीं रहती है। ये बात आप अच्छे से समझ लो, स्क्रीनशॉट लेके आप इसकी रख सकते हो और आराम से आप इसको समझ सकते हो। फिर मैं आपको बताता हूँ category wise exemption from the payment of tuition fee, B V N computer fund. जो एग्जाम्पशन है वो किस किस चीज़ की है, क्या क्या आपसे नहीं लिया जाएगा, किन किन बच्चों से कौन सी फ़ी नहीं ली जाएगी, ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस तरफ लेफ़्ट साइड कैटेगरी लिखी है, राइट साइड आप समझेंगे। Girls students from class one to twelve tuition fee जो है वो एग्जेम्प्टेड है, गर्ल्स स्टूडेंट की ट्यूशन फ़ी नहीं लगती है। और बी वी एन जो है वो एग्जेम्प्ट नहीं है, बी वी एन सबको देना है, ठीक है, गर्ल्स स्टूडेंट को भी बी वी एन देना है। कंप्यूटर फ़ी जो है वो भी एग्जेम्प्ट नहीं है, वो भी देनी है। एस सी और एस सी स्टूडेंट उनके लिए ट्यूशन फ़ी एग्जेम्प्ट है, लेकिन बी वी एन और कंप्यूटर फ़ी एग्जेम्प्ट नहीं है। Children of K V S employees tuition fee exempt है, पर कंप्यूटर फ़ी और बी वी एन एग्जेम्प्ट नहीं है। Children of officers and men of arm forces And paramilitary personnel killed or disabled during the hostilities 1962, 1965, 1971 and 1999, and as well as to the children of defense personnel of Indian Peacekeeping Force IPKF in Sri Lanka and personnel of armed forces killed or disabled in Operation Meghdoot in Siachen area and Operation Vijay in Kargil. इनकी जो है ट्यूशन फ़ी भी एग्जाम्प्ट है और बीवीएन कंट्रीब्यूशन भी एग्जाम्प्ट है। फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ेंगे, सिर्फ कंप्यूटर फ़ी देंगे ये लोग, बाकी इनकी ट्यूशन फ़ी भी एग्जाम्प्ट है, बीवीएन कंट्रीब्यूशन भी एग्जाम्प्ट है। ठीक है, अब हम बात करते हैं concession of exemption from payment of tuition fee, BVN computer fund is also extended to the children of armed forces and paramilitary forces personnel whose parents were killed, declared missing or permanently disabled during any counter insurgency operation in India or abroad. जो आर्मी पर्सनल जो हैं वो बच्चे जिनके माता-पिता कहीं युद्ध के दौरान गायब हो गए थे या मिले नहीं थे, ऐसे बच्चों को भी केंद्रीय विद्यालय निःशुल्क एजुकेशन जो है वो देता है, उनसे कंप्यूटर फ़ी भी नहीं लेता है। उसके बाद बात करते हैं children of parents who are living below poverty line up to 2 children and having BPL card. ठीक है, ऐसे पेरेंट्स के बच्चे जो बीपीएल में फॉल करते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन में और उनके दो ही बच्चे हैं, ऐसे बच्चों की जो एजुकेशन है क्लास वन टू ट्वेल्व जो है वो एग्जेम्प्ट रहती है, सिर्फ उनसे क्या ली जाती है, कंप्यूटर फ़ी ली जाती है। ठीक है, कंप्यूटर फ़ी ली जाती है और, और कुछ नहीं लिया जाता। फिर उसके बाद disabled student subject to the condition laid down in KVS letter number इतना, इनको भी एग्जेम्प्ट है डिसेबल्ड स्टूडेंट को, सिर्फ इनसे कंप्यूटर फ़ी ली जाएगी, बाकी बीवीएन भी नहीं लिया जाएगा। फिर उसके बाद category wise exemption from the payment of tuition fee, BVN computer fund. तो ये भी सेम चीज़ यहाँ बता रहा हूँ मैं। Category all girl student from class 6 to 12 who happen to be the only child of their parents from BVN and computer fund. तो इनकी tuition fee exempt, computer fee exempt और बीवीएन कंट्रीब्यूशन भी एग्जेम्प्ट। जो सिंगल गर्ल चाइल्ड है छठी से लेके बारहवीं तक, इनका क्या रहेगा, बीवीएन कंप्यूटर फ़ी और ट्यूशन फ़ी एग्जेम्प्ट रहेगी, इनको कोई फ़ी नहीं देनी है। Emergency assistance to the students, exemption of BVN for one academic session is allowed.
तो नोट यहाँ आपको बता दे रहे हैं कि exemption of various types of fees mentioned above will not be allowed henceforth to the children of government employees including Kendriya Vidyalaya Sangathan employees as they are getting reimbursement from their departments. Kendriya Vidyalaya under project sector are authorized to implement their own differential fee structure wide itna. In addition, provision incorporated in article. तो आ, इस तरह का ये एडमिशन फ़ी सॉरी ये फ़ी का स्ट्रक्चर था। अब आप मैं आपको बताता हूँ कि एडमिशन और री एडमिशन क्या चीज़ है। An admission fee of Rs twenty five shall be paid at the time of fresh admission to the school and admission fee of Rs twenty five is also charged on for transfer from from other Kendriya Vidyalaya. जब दूसरे केंद्रीय विद्यालय में आप एडमिशन लेना चाहते तब भी ट्वेंटी फाइव रुपी चार्ज करना पड़ेगा और re admission fee R S hundred for name struck off due to any reason. ठीक है, बच्चे का नाम कट जाएगा, फिर से री एडमिशन करवाना चाहते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ लगेगा। मोड ऑफ पेमेंट, अब पेमेंट का मोड क्या रहता है, कैसे आपने पैसे जो जमा करवाने, तो क्वार्टरली होगा in advance by the fifteenth April, July, October and January. Fees paid for a quarter will not be refunded, refund नहीं होगी। From next quarter onwards the fee will be deposited through Union Bank of India. UBI जो ऑल ओवर इंडिया में है, हर जगह पे बैंक है, यही केंद्रीय विद्यालय की फ़ी लेता है। Fees can be deposited through net banking, debit card, credit card और कैश, एक्सेप्ट चेक पेमेंट। आजकल आप गूगल पे से भी कर सकते हो, फ़ोन पे से भी कर सकते हो, भीम इत्यादि सब ऐप से आप कर सकते हो। Important notice for parents, at the time of bandh, curfew, heavy rainfall, snowfall और some other unforeseen circumstances, it is the responsibility of the parents for the safety and security of their wards. ठीक है, फ़ाइन की भी यहाँ बात करते हैं। Fine of R S five rupees per day for B V N and R S five per day tuition fee will be charged up to last working day and after which the name shall be struck off the roll due to non-payment on dues and readmission will be done on payment of R S hundred along with late payment fine. इसलिए आपने बच्चे की जो दिन बताए जाते हैं जब जब फ़ी ली जाती है, जैसे अभी अप्रैल से सेशन शुरू होता है हमारे विद्यालय का, तो अप्रैल मई जून तक तीन महीने हो गए, जुलाई अगस्त सितंबर तक तीन महीने हो गए, और अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने हो गए, जनवरी फरवरी मार्च तीन महीने हो गए। ये चार क्वार्टर रहते हैं। इन्हीं क्वार्टर्स में आपने पंद्रह तारीख से पहले पहले फ़ी जमा करनी है, नहीं तो उसके ऊपर जाने से आपके per day five rupees extra आपको देने पड़ेंगे, लेट फ़ी हो जाएगी। और अगर आप लास्ट वर्किंग डे तक आप पैसे नहीं जमा करवाते हैं तो बच्चे का नाम काट दिया जाएगा, फिर से आपको रीएडमिशन के लिए हंड्रेड रुपीज़ देने पड़ेंगे। एग्जाम्पशंस की बात करें तो exemptions from paying the tuition fees will be granted only to the following category student: SC ST students on production of valid SC ST certificate, ठीक है, only sons daughters of Kendriya Vidyalaya employees. If more than one child of the same parents are studying in class 9 to 12, child in higher classes will pay full tuition fee and the others only half. Poverty come. Merit fee concession may also be granted by the principal deserving student on submission of writing application from the parents supported with documentary evidence. This is subject to the available quota. No exemption is granted in BVN in any class for any reason for any category that belong to except single girl child from class 6 onwards. तो ये थी फ़ीस से संबंधित वीडियो, आपने अंत तक देखी, आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे वाली वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि एग्ज़ाम का स्ट्रक्चर किस तरह का रहता है, एग्ज़ाम किस प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, ये सब हम आगे वाली वीडियो में देखेंगे। इसी तरह की और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं, उन्हें भी आप देखें, सब KVS की वीडियोज़ हैं। धन्यवाद।